नमस्कार दोस्तों, अहंकार सत्य को स्वीकार नहीं करता और सत्य को जानने वाला कभी भी अहंकार नहीं करता। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका 27 सितंबर दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है, आपको आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और आपको बता दें आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियाँ मिलने वाली हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आज आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आप कोई अपनी राशि जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, आज मंगलवार है, बजरंगबली महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखना। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट करिए। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 27 सितंबर 2022, दिन मंगलवार। आज की तिथि है द्वितीया। आज का नक्षत्र है हस्त नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह छः बजकर ग्यारह मिनट पर। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम छः बजकर चौदह मिनट पर। दोस्तों, आज का शुभ समय है सुबह दस बजकर तेरह मिनट से सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और दोस्तों, इसके साथ ही साथ आज का अशुभ समय है दोपहर एक बजकर चौबीस मिनट से दोपहर दो बजकर बारह मिनट तक रहेगा। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है पाँच और लकी कलर है केसरिया और पीला। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि आपको सफलता प्राप्त करने के लिए अपनी शक्ति का सही दिशा में प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों, मनोरंजन, आनंद और अपना प्यार तीन ऐसी चीज़ें हैं जो दोस्तों जिन्हें आज आप मिस कर सकते हैं। अपने प्रेमी को यह एहसास कराना ना भूलें कि आपके लिए वो कितने महत्वपूर्ण हैं। याद रखें दोस्तों कि प्यार के खेल में बुद्धिमत्ता और कल्पना से हर सपना पूरा किया जा सकता है। इसके साथ ही दोस्तों, पारिवारिक जीवन आपका सुख में चल रहा है जो काफ़ी समय अच्छा रहने वाला है। और दोस्तों, आपको बता दें कि महत्वपूर्ण मुद्दों पर इस समय विचार विमर्श होने के योग बन रहे हैं। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपकी सावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों इस समय जो है संयुक्त परिवार में लगाव जैसी बातों पर विचार विमर्श हो सकता है। कुछ वाद विवाद की स्थिति भी बन सकती है। दोस्तों, ये जो समय होगा, धैर्य बनाकर रखना उचित रहेगा। दोस्तों, घर के किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता भी रह सकती है और इसके साथ ही आपके लिए जो समय होगा, आपको बता दें कि युवाओं द्वारा ज़रूरत से अधिक पैसा खर्च भी हो सकता है। पैसे को संभालना और योग्य तरीके से खर्च करना, इनमें आपको इस समय ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, जिन लोगों को आर्थिक विषय में अति प्रगति की अपेक्षा है, दोस्तों उनको योग दिशा में अपनी मेहनत लाने की आवश्यकता इस समय होने वाली है। और दोस्तों, आपको बता दें, हर एक बात पर अधिक ध्यान देने की आपको आवश्यकता होगी, तभी जाकर आप अपने काम को गति में ला पाएंगे। और दोस्तों, इस समय आपके लिए जो समय होगा, आपके दिनचर्या के लिए जो समय होगा, दोस्तों आपको बता दें कि इस समय अधिकतम समय सामाजिक तथा बाहरी गतिविधियों में व्यतीत होगा। अचानक से कोई महत्वपूर्ण काम बनने से मन में भी प्रसन्नता रहने वाली है। और दोस्तों, आपको बता देते हैं कि दिन काफ़ी बेहतर रहने वाला है। और दोस्तों, ध्यान रखें कि कोई करीबी ही कर्मचारी के बीच में कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। पिता समान व्यक्ति की मदद और सलाह के लिए फ़ायदेमंद रहने वाली है। पति पत्नी के बीच में संबंध मधुर रहेंगे। खांसी, जुकाम और बुखार की समस्या परेशान कर सकती है। रात की दोस्तों कितनी भी गहरी क्यों ना हो, लेकिन दोस्ती कहीं ना कहीं आपकी टूट सकती है और सारी परेशानियां दोस्तों आपकी दूर भी हो सकती हैं। दोस्तों, अगर आपका बुरा समय चल रहा है तो आपको बस धैर्य रखना होगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा और दोस्तों फिर से आपके जीवन में खुशियों की बरसात होगी। घर परिवार का व्यवस्थित माहौल रखने में आपका विशेष योगदान रहने वाला है। प्रॉपर्टी के सेल पर दोस्तों कुछ कार्रवाई अगर चल रही है तो आपको निश्चित ही सफलता मिलने वाली है। आप शारीरिक और मानसिक रूप से अपने आप को सशक्त महसूस करने वाले हैं। किस्मत दोस्तों आपका काफ़ी साथ देगी और इसके साथ ही आपको किसी सदस्य की नकारात्मक बात को लेकर के घन परिवार में थोड़ी सी उदासी रह सकती है, परंतु दोस्तों तनाव लेने की अपेक्षा आपको समस्या को सुलझाने में व्यतीत करना होगा। जहां भेड़ चलती हो ज़रूरी नहीं है रास्ता सही हो। भेड़ हमेशा दोस्तों आसान रास्तों पर चलती है। अपने रास्ते आपको खुद चुनने होंगे, आपको आपसे बेहतर कोई और भी नहीं जान सकता है। पारिवारिक सदस्यों का दोस्तों आपसी सहयोग घर के वातावरण को सुखद और मधुर बनाकर रखने वाला है। और दोस्तों आपको बता दें कि पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहने वाला है। इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि आपको अपने रिश्ते को विकसित करने के लिए अपने स्वीटी के साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। इसके साथ ही दोस्तों सामान्य जीवन में आई बाधाओं की लाइफ टाइम के लिए भी और अपने प्रभावित नहीं कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि आप पकवान नए बना सकते हैं। ये जो समय चल रहा है आपके लिए बड़ा ही उत्तम समय है। इस समय का आप पूरा ही लाभ उठाइए और दूसरों को भी इसका लाभ उठाने दीजिए।
इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मतभेद बातचीत से सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए। और दोस्तों दिन बाधा रहित गुजरेगा, यात्रा कर सकते हैं, लेकिन सार्वजनिक वाहन से देर हो सकती है। दूसरे विकल्प खुले रहेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में। दोस्तों आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आप क्या चाहते हैं और आपकी किसी भी संबंध से दोस्तों क्या अपेक्षा रख सकते हैं। आपको ये भी महसूस हो सकता है कि आपके लक्ष्य आपके पार्टनर के साथ में मेल नहीं खाते हैं। लेकिन दोस्तों कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मतभेद बातचीत से सुलझाने की आवश्यकता होगी। और दोस्तों आपकी समझने मारने की शक्ति बहुत ही अच्छी है, इसीलिए आपको अपना प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों बात कर लेते हैं आपके आज के व्यापार के बारे में और करियर के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने हाल ही में कोई परीक्षा दी है तो दोस्तों आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं और आपको कड़ी मेहनत और समर्पण का फल मिलने वाला है, जिससे कि दोस्तों आप आगे बढ़ने के मार्ग प्रचलित करेंगे। आप आज वित्तीय योजना के बारे में दोस्तों जान सकते हैं, लेकिन निवेश करने से पहले सही योजना पर आपको अपने मित्र और सहयोगी से सलाह मशवरा करना होगा। प्रस्ताव आपके लिए अच्छा साबित होगा। आपका दिन ऑफिस में भी अच्छा गुजरेगा। इसके साथ ही दोस्तों आपके स्वास्थ्य के बारे में बता देते हैं। दोस्तों जिन लोगों को थोड़ा सा जुकाम की दिक्कत है उन्हें नज़ला जुकाम जैसी बीमारियां हो सकती हैं। और इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि बुज़ुर्ग लोगों का आपको खास ध्यान रखना है, क्योंकि उनकी तबीयत में कहीं ना कहीं गिरावट आने वाली है। और दोस्तों आपको बता दें कि दोस्तों आप संबंधी सभी बातों को संतुलन बनाए रखने की आप में जो कोशिश है इस समय काफ़ी सफल होने वाली है। फिर भी विचारों में सकारात्मकता और आत्म फोकस बनाने की अत्यंत आवश्यकता होगी। तो दोस्तों अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय बजरंगबली ज़रूर लिखिएगा।